नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका विन्ध्या टाइम्स में। आज हम माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय के रीवा परिसर में मौजूद हैं और आज हमारे साथ मौजूद हैं जानी मानी जर्नलिस्ट और एक अ, मीडिया एजुकेटर तबीना अंजुम जी। आज हम उनसे बात करेंगे जर्नलिज्म के क्षेत्र में। तो मैम, मेरा आपसे पहला सवाल है कि भारत में ज, फोटो जर्नलिज्म में कितना स्कोप है?
Thank you so much. Bharat में हर चीज़ में स्कोप है। जैसे हम के आप मुझसे अभी इंटरव्यू कर रहे हैं, आपकी टीम मोबाइल से, कैमरा से रिकॉर्ड कर रही है, तो हमारे पास कम्युनिकेशन के जो माध्यम है वो चेंज हो गए हैं, वो बढ़ गए हैं, है ना। पहले अ, अपन सिर्फ लिखते थे, रेडियो था, टीवी था, मल्टीमीडिया है जो कि आपके पास मल्टीपल स्किल सेट होना चाहिए, है ना। एक से अधिक स्किल आपको आना चाहिए अगर आप आप अभी मीडिया इंडस्ट्री में हैं। और तस्वीर की अपनी एक इम्पोर्टेंस है। हम जब अखबार में सुबह किसी चीज़ को देखते हैं, पढ़ते हैं, तो देखने का एक अलग एक चीज़ है कि देखते ही हमें चीज़ें और दिल को छूने वाली लगती है, चाहे वो एक ह्यूमन एंगल से कोई घटना हो, चाहे वो किसी एक्सीडेंट की हो या वो कोई भी चीज़ है। एक तस्वीर आते ही मतलब शब्दों से ज़्यादा फिर वो तस्वीर ही बात करती है। लेकिन अ, क्योंकि हमारे पास अभी जो टेक्नोलॉजी है काफ़ी बहुत इजी आई है, तो as a journalism students, as youth, हर चीज़ को आप, हर कहानी को आप, जिसको हम स्टोरी टेलिंग बोलते हैं, आप शब्दों से ज़्यादा आप तस्वीरों से भी बोल सकते हैं। हाँ,
मैम, मेरा दूसरा सवाल है कि आज के क्षेत्र में, आज मीडिया इंडस्ट्री में हमेशा मुख्य रूप से बात होती है न्यूज़ एंकर की, प्रोड्यूसर की, रिपोर्टर की, और एक फ़ोटो जर्नलिस्ट कहीं ना कहीं छुप जाता है, तो इसके विषय में आप क्या कहेंगे?
ये ज़रूर है कि अ, अखबार की बात करें तो सब लोग ही छुपते हैं। हम लोग अखबार में लिखते हैं तो मेरा भी कहीं टीवी या एंकर तो हूँ नहीं, तो वो तो नहीं दिखता, तो फोटोग्राफर भी नहीं दिखती, हमारी खबरें बोलती है। ये जो अभी टीवी वाला, क्योंकि विजुअल का जो माध्यम है उसमें हमें लगता है कि हमें एंकर दिखता है, तो वहाँ पे भी रिपोर्टर काफ़ी मेहनत करते हैं। लेकिन अगर आपकी अच्छी दिल दहलाती हुई तस्वीर है, खबर है, तो वो बोलती है। और मुझे लगता है यही होना चाहिए। आपको खबर से बड़ा क्यों होना है, चाहे आप पत्रकार हो या आप फोटो पत्रकार हो या आप टेलीविज़न में पत्रकार हो, खबर बड़ी होनी चाहिए, खबर खबर सही होनी चाहिए, खबर इम्पोर्टेंट होनी चाहिए। आप हो या ना हो ज़रूरी नहीं है।
अ, इसी से जुड़ा एक सवाल है मैम मेरा कि दानिश सिद्दीकी जो कि पुलित्जर प्राइज़ जीते हैं, जब इनकी मौत हुई तो मीडिया नेशनल मीडिया में, भारत में नेशनल मीडिया में इनकी कोई चर्चा नहीं की गई, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
आ, जब दानिश सिद्दीकी का असैसिनेशन हुआ, उनकी जो डेथ हुई और जब हमें सोशल मीडिया के थ्रू पता चला सबको, ऐसा नहीं है कि कोई चर्चा नहीं हुई। अगर आप अपना सोशल मीडिया देखें, हम इंस्टाग्राम देखें, हम फेसबुक देखें, हम ट्विटर देखें, सब कुछ भरा हुआ था, श्रद्धांजलियाँ श्रद्धांजलियाँ थी एंड उनके जितने भी कॉलीग्स हैं उन्होंने प्रेयर मीटिंग्स करा भी। एक साल जब उनका हुआ तब भी काफ़ी प्रेयर मीटिंग्स हुआ। एक दानिश सिद्दीकी फाउंडेशन करके भी उन्होंने बनाया जिसमें वो यंग जर्नलिस्ट को शायद अवार्ड वगैरह भी देते। तो ये जो एक मिसकम्युनिकेशन है कि बिल्कुल कुछ नहीं हुआ, जो लोग उनके काम को जानते थे उन लोगों ने उनको याद किया है ना उसको, और जो नहीं जानते थे वो भी जानने लगे।
मैम, मेरा आखिरी क्वेश्चन है महिलाओं को लेकर। जैसे कि आज महिलाएँ हर क्षेत्र में आगे बढ़ रही हैं, तो फोटो जर्नलिज्म में जैसे कि महिलाएँ हर जगह पे कवर नहीं कर पाती, तो महिलाओं के लिए आप क्या सजेशन देंगे, उनके लिए क्या चुनौतियाँ हैं?
आई थिंक विमेन के लिए या फीमेल या गर्ल, जहाँ मैं, क्योंकि मैं पढ़ाती भी हूँ, हमारे यूनिवर्सिटी में काफ़ी लड़कियाँ हैं और काफ़ी तादाद में लड़कियाँ हैं और आउटशाइन कर रही है बॉयज़ को, बॉयज़ से ज़्यादा भी है। पर हाँ, न्यूज़ रूम्स में कम देखने को मिलता है, हिंदी हार्टलैंड में स्पेशली। अगर मैं मैं भी राजस्थान की बात करूँ और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में हम जा रहे हैं, काम कर रहे हैं, आपको बहुत कम संख्या में है ना महिला पत्रकार दिखेंगी। और हो सकता है हाँ Madhya Pradesh का भी यही हाल हो, यहाँ मैंने काम नहीं किया। पर इसमें यही है कि आई मीन आई मीन हमें इंक्लूसिव रहना पड़ेगा, हमें you know equality women को चाहिए, जेंडर इक्वालिटी जो एक न्यूज़ रूम में चाहिए, एक ऑफिस में चाहिए, वो आपको देना पड़ेगा, जो पढ़ाई में होना चाहिए, और ये शुरुआत से होना चाहिए, है ना। और जब तक ये होगा नहीं तब तक ये अपने को जो ये गैप है ये अपने को तब तक दिखता रहेगा। इसलिए एज अ विमेन रिपोर्टर अपने को भी दूसरों लोगों को जो है ना, जो विमेन है जो आना चाहती है उनकी हेल्प करना चाहिए। और आई थिंक ऐसे ही ज़्यादा लोगों का रुचि और इंटरेस्ट बढ़ता रहेगा।
तो आज हमने सुनी फ़ोटो जर्नलिज्म के बारे में। आ, आ, मेरा ये मानना है कि आप लोगों को काफ़ी इससे सुझाव मिले होंगे, मैम की बातों से काफ़ी आप प्रेरित हुए होंगे। मैम आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।